नमस्कार, cooking fanatic चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हो एक Masala Puri, साथ में बनाएंगे एक चटपटा आलू की सब्जी जो पूरी के साथ खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। कोई मेहमान घर में आ जाए और कोई त्यौहार पर आप ये पूरी और सब्जी बना के खा भी सकते हैं और खिला भी सकते हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आलू का सब्जी बनाऊंगी। उसके लिए मैंने दो बॉयल पोटैटो लिया है और मीडियम साइज़ का है और इसको फोक की सहायता के चम्मच की सहायता से हम इसको मैश कर लेंगे। अब गैस के ऊपर एक कढ़ाई चढ़ा देंगे, उसमें डालेंगे तीन से चार टेबलस्पून हम तेल। तेल जब गर्म हो जाएंगे उसमें हम डाल देंगे हाफ टी स्पून साबुत जीरा, एक तेज़पत्ता। थोड़ा सा हम इसको फ्राई कर लेंगे। आंच को हम इस टाइम हम मीडियम पर ही रखेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज, मैंने स्लाइस में काट लिया है और इसको थोड़ा फ्राई कर लेंगे प्याज को। प्याज को हम ज़्यादा डार्क करके नहीं फ्राई करेंगे, हल्का सा ही फ्राई करेंगे। प्याज जब हल्का सा फ्राई हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे एक टेबलस्पून दरदरा कुटी हुई लहसुन, उसको भी हम प्याज के साथ प्याज के साथ फ्राई कर लेंगे। प्याज हमारा हल्का सा फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्च, हल्का सा फ्राई कर लेंगे इसको। अब हम बाकी मसाला डाल देते हैं। इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक टीस्पून धनिया पाउडर। और मसाला को सारे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आंच को हम मीडियम पर ही रखेंगे। सारे मसाला अच्छे से फ्राई कर लेंगे हम। अब हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून सांभर मसाला। सांभर मसाला डालने के बाद ज़्यादा देर तक फ्राई करना ज़रूरी नहीं है, थोड़ा सा हल्का सा इसको फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे जो मैश किया है बॉयल पोटैटो, वो हम डाल देंगे और मसाले के साथ अच्छे से मिला लेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट चटपटी सब्जी है, आप ज़रूर ट्राई करना एक बार। अब हम इसमें डाल देंगे गुनगुना गर्म पानी। आप सब्जी को जैसे मोटा पतला जिसके जैसे आप खाना चाहते हैं उसके हिसाब से आप पानी डालना। गर्म पानी डालने से हमारा सब्जी का कलर बहुत अच्छा आता है, साथ में जल्दी जल्दी सब्जी बन भी जाता है और टेस्ट भी बरकरार रहता है। अब हम इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार, साथ में डालेंगे हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर। अच्छे से हम मिला लेंगे और तीन से चार मिनट हम इसको पका लेंगे।
देखिए मसाला हमारा पक चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे बारीक काटा हुआ हरा धनिया और आँच को हम इस टाइम हम कर देंगे स्लो। अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे इसके साथ। अब हम इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून चाट masala powder. तो सब्जी को थोड़ा चटपटा बनाने के लिए टमाटर भी नहीं डाला, दही भी नहीं डाला और आँच को कर देंगे हम बंद। तो चटपटा सब्जी बनाने के लिए आप चाट मसाला ज़रूर डालना। देखिए हमारा सब्जी तैयार है। बहुत ही स्वादिष्ट एक सब्जी है, पूरी के साथ तो बहुत ही अच्छा लगता है। आप लोग ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए पूरी बना लेते हैं। इसके लिए मैंने हाफ कप गर्म पानी लिया हूँ और उसमें डाल देंगे हाफ कप सूजी और 10 मिनट ढक के हम इसको रख देंगे। 10 मिनट बाद देखिए सूजी हमारा अच्छे से इसके साथ मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे हाफ कप बॉयल मैश किया हुआ पोटैटो, साथ में डालेंगे हाफ टी स्पून साबुत जीरा, एक टीस्पून Chilli flakes और एक टेबल स्पून, दो टेबल स्पून हम हरा धनिया और दो टेबल स्पून हम ऐसे तेल तेल डालेंगे और डाल देंगे एक कप और हाफ कप गेहूं का आटा, नमक स्वाद अनुसार। सारे सामग्री का हम अच्छे से गूंथ लेंगे, मिक्स करके एक आटा गूंथ लेंगे। हाथ के सहायता से हम इसको एक आटा गूंथ लेंगे। देखिए हमारा डो बन चुका है। अब ढक के हम पाँच मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे। पाँच मिनट बाद हम इसको थोड़ा सा और गूंथ लेंगे और हाथ में थोड़ा सा तेल से हम इसको ग्रीस कर लेंगे और छोटा छोटा लोई बना लेंगे। आप चाहे पूरी जैसे थोड़ा बड़ा छोटा जैसे जिसके जैसे आप खाना चाहते हैं उसके हिसाब से आप लोई बना लेना। लोई बना के हम जिधर हम बोलेंगे पूरी उधर थोड़ा तेल लगा लेंगे और पूरी बेल के हम इसको फ्राई कर लेंगे। गैस के ऊपर मैंने पहले से तेल गरम करने के लिए रखा था। तेल जब गरम हो जाए पूरी हम एक एक करके फ्राई कर फ्राई कर लेंगे। देखिए पूरी हमारा फ्राई हो चुका है। अब इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट एक पूरी होता है और सब्जी भी बहुत ही टेस्टी है। आप लोग ज़रूर ट्राई करना एक बार। रेसिपी अगर पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। और मेरी रेसिपी आप लोगों को कैसे लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताना। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.